Hello everyone, ASHOK KUMAR OJHA SIR ACADEMY में आपका स्वागत है। आज हम लोग जानेंगे CDP। CDP से जो टॉपिक्स होगा वह होगा theory of vygotsky, यानी vygotsky महोदय के सिद्धांत से आज हम लोग अवगत होंगे। Okay, I will explain you both English and Hindi. Okay, Vygotsky has put great emphasis on society. देखिए vygotsky महोदय ने सबसे ज्यादा एम्फेसिस किस पर डाला, दबाव किस पर डाला, जोर किस पर डाला, समाज पर and culture in its theory of cognitive development. यानी बात गौर करने वाली है कि vygotsky के सिद्धांत ने अपने संज्ञानात्मक विकास के सिद्धांत में समाज और संस्कृति पर बहुत जोर दिया। यहाँ गौर करें, यहाँ आप विशेष ध्यान दें, society and culture. Okay, this is why his theory is referred as a socio-cultural theory. यहाँ से एग्जाम में क्वेश्चन पूछे जाएंगे कि सोशियो कल्चरल theory का सिद्धांत किसने दिया था, तो आप बेशक कह सकते हैं vygotsky महोदय ने दिया था। Vygotsky considered social factors and language important and also recognizes the role of the teachers and adults. देखिए यहाँ गौर करने वाली बात है, vygotsky ने सामाजिक कारकों और भाषा को महत्वपूर्ण मानते हैं। किसको मानते हैं? भाषा को और सामाजिक कारकों को, और शिक्षकों और वयस्कों की भूमिका को भी पहचानते हैं, रिकॉग्नाइज करते हैं। किसका? The role of teachers and adults. He believes that collaborative learning is important. वो किस पर विश्वास करते हैं? वह सहयोगी शिक्षा, यानी कोलैबोरेटिव लर्निंग का मतलब क्या होता है? कोलैबोरेटिव लर्निंग का मतलब होता है यानी सहयोगी शिक्षा। ओके, इस बातों से आप अवगत होंगे, हम लोग आगे जानेंगे। Said that the cognitive development occurs under an interpersonal social situation in which an attempt is made to move children toward their potential development. यहाँ गौर कीजिए आप, उन्होंने क्या कहा था कि कॉग्निटिव जो डेवलपमेंट है occurs under an interpersonal social situation. देखिए सोशल सिचुएशन को इंटरपर्सनल कहते हैं। उन्होंने कहा था संज्ञानात्मक विकास एक पारस्परिक सामाजिक स्थिति के तहत होता है। देखिए लिखा हुआ है यहाँ interpersonal social situation in which an attempt is made to move children towards their potential development. जहां पर संभावित विकास की ओर ले जाने का प्रयास किया गया है और जहां के मदद से बच्चे कुछ पोटेंशियल अपना कर सकते हैं, माने अपनी योग्यता को दिखा सकते हैं other than their actual level of development, where they can do anything without help, जहां पर वह कुछ भी कर सकते हैं बिना किसी मदद के अपने संभावित विकास के स्तर तक, यानी इसे भी आप गौर करें, to their level of potential development, that is where they can do something with the help of someone, यानी जहां वो कुछ भी कर सकते हैं with the help of someone. The gap between the two is called region of proximal development इसे कहते हैं। यहाँ से एग्जाम में क्वेश्चन पूछे जाएंगे कि जेपीडी यानी प्रॉक्सिमल डेवलपमेंट विचारधारा को किसने रखा था, तो आप बेशक कह सकते हैं vygotsky महोदय ने। तो आप जेपीडी का फुल फॉर्म भी जान लें, जोन ऑफ प्रॉक्सिमल डेवलपमेंट और जेपीडी। ओके, मैं आपको हिंदी एक बार फिर से बता देता हूँ। देखिए, उन्होंने कहा था संज्ञानात्मक विकास एक पारस्परिक सामाजिक स्थिति के तहत होता है जिसमें बच्चों को उनके विकास के वास्तविक स्तर के अलावा उनके संभावित विकास की ओर ले जाने का प्रयास किया जाता है। देखिए यहाँ लिखा हुआ है, made to move children towards their potential development other than their actual level of development, यानी जहां वे मदद के बिना कुछ भी कर सकते हैं और अपने संभावित विकास के स्तर तक, यानी यहां देखिए that is where they can do something with the help of someone. ठीक है, आप समझ रहे हैं इन बातों को, यानी जहां वे किसी की मदद से कुछ कर सकते हैं। दोनों के बीच के अंतर को समीपस्थ विकास का क्षेत्र यानी समीपस्थ विकास का क्षेत्र यानी जेपीडी कहा जाता है। इसे हिंदी में क्या कहा जाता है? समीपस्थ विकास का क्षेत्र। ओके, देखिए यहाँ लिखा हुआ प्रॉक्सिमल डेवलपमेंट, इसे आप गौर करेंगे। ओके, हम लोग आगे जाने, आगे वो क्या कह रहे हैं। Okay, Vygotsky believed that language and thinking develop separately but both can be assimilated together later for a work. देखिए यहाँ गौर करें, vygotsky किस पर विश्वास करते हैं? लैंग्वेज और थिंकिंग पर। Okay, and develop separately but both can be assimilated together. वो क्या कहते हैं? vygotsky जी का मानना है, क्या मानना था कि भाषा और सोच यानी लैंग्वेज और थिंकिंग जो अलग अलग विकसित होते हैं सेपरेटली, बट बोथ यानी दोनों जो हैं कैन बी एसिमिलेटेड टुगेदर, है ना, दोनों को एक साथ आत्मसात किया जा सकता है। Later for a work but there is a less possibility of it. देखिए दोनों को एक साथ आप आत्मसात कर सकते हैं, लेकिन इसकी संभावना थोड़ा कम होती है। बट थिंकिंग कैनॉट, यहाँ गौर करें आप, but thinking cannot be done without language. क्या आप सोच सकते हैं थिंकिंग बिना किसी भाषा की हो सकती है? According to him the stage of language development are, उन्होंने अपने सिद्धांत में, theory में जो लैंग्वेज डेवलपमेंट है उसे भी रखा है। यानी वो कह रहे हैं कि लेकिन भाषा के बिना चिंतन तो संभव है ही नहीं। ओके, इस बात से तो आप भी भली भांति परिचित हैं कि बिना भाषा का थिंकिंग कैसे हो सकता है। तो हम लोग जान लें उनके जो स्टेज थे लैंग्वेज डेवलपमेंट के वो कौन-कौन से थे। तो पहला जो आता है उनके जो सिद्धांत थे वो कौन-कौन से थे, तो पहला आता है नेटिव। ओके, क्या आता है? नेटिव आता है। इसे भी आप गौर करें, यहाँ ध्यान दें आप, native stage. Okay, in this stage the child learns a word slowly. बच्चा कैसे सीखता है, इसे हम लोग क्या कहते हैं? मूल अवस्था कहते हैं। इस अवस्था में बच्चा धीरे धीरे और आसानी से एक शब्द सीखता है। And with ease, nobody cares about why he is doing it. कोई केयर नहीं करता है कि वो ऐसा क्यों कर रहा है, वो ऐसा क्यों कर रहा है, ये इसकी किसी को परवाह नहीं है। Okay, picture is use to convey the learning at this stage. यानी बच्चे को क्या देखकर सिखाया जाता है, इसे भी आप गौर करें तो पिक्चर देखकर सिखाया जाता है बच्चे को। तो पहला पॉइंट आप समझ गए, मूल अवस्था में एक बार हिंदी फिर से बता देता हूँ आपको। इस अवस्था में बच्चा धीरे धीरे और आसानी से एक शब्द सीखता है। वह ऐसा क्यों कर रहा है इसकी किसी को परवाह नहीं है। इस स्तर पर सीखने को व्यक्ति करने के लिए चित्र का उपयोग किया जाता है, मतलब वो पिक्चर का प्रयोग करता है लर्निंग के लिए। ओके, आप फर्स्ट नंबर पॉइंट जान गए उनका जो लैंग्वेज डेवलपमेंट था। ईगोसेंट्रिक स्टेज, इसे भी आप गौर करें। ईगोसेंट्रिक अहम केंद्रित अवस्था। In this stage the child consider himself important and keeps repeating what he wants. यानी वो क्या करता है, रिपीट करता है कि जो वो चाहता है, मतलब इस-, इसे हम लोग क्या कहते हैं, अहम केंद्रित अवस्था कहते हैं। इस अवस्था में बच्चा स्वयं को महत्वपूर्ण समझता है और वह चाहता है कि इसे दोहराते रहे, मतलब बात को रिपीट करते रहे। Okay, in this stage the child consider himself important and keeps on repeating. यहाँ तो मिसप्रिंट है, अब इसे गौर करेंगे। Okay, repeating what he wants. तो तीसरे स्टेज को हम लोग जान लें। तीसरा स्टेज क्या कह रहा है, तो तीसरा स्टेज कह रहा है inner speech. In inner speech language is used for regulation. देखिए इनर स्पीच का मतलब क्या होता है? इसे हम लोग कहते हैं आंतरिक वाक्य, यानी जो हम आंतरिक रूप से बोलते हैं। आंतरिक वाक्य में नियमन के लिए भाषा का प्रयोग किया जाता है। Inner speech language is used for regulation. Regulation में नियमन, तो नियमन के लिए आप किसका प्रयोग करते हैं? लैंग्वेज का। Okay, child begins to read and think, silent reading. बच्चा क्या करना शुरू कर देता है? सोचना और पढ़ना, यानी चुपचाप वो पढ़ने लगता है इन चीज़ों को। इससे भी आप अवगत हो गए। ओके, अब हम लोग आगे जानेंगे आगे वो क्या कह रहे हैं। Vygotsky consider the following the stage of thinking. अब वो स्टेज ऑफ थिंकिंग बता रहे हैं, थिंकिंग के क्या क्या स्टेज है, इसे भी आप गौर करें। तो पहला जो वो स्टेज बता रहे हैं वो बता रहे हैं collection of same things. Okay, क्या? Collections of same things, gather similar object knowledge for differentiating the object from other. देखिए क्या होता है यहाँ पर, आप इस बात को गौर करें कि समान चीज़ों का संग्रह, इसे हिंदी में कहते हैं collection of things, same things. इसमें क्या होता है, वस्तुओं को अन्य से अलग करने के लिए समान वस्तुओं का ज्ञान इकट्ठा करें। क्या लिखा? Gather similar object knowledge for differentiating the object from other. Thinking as the creativity. अब दूसरा पॉइंट क्या कह रहा है कि जो थिंकिंग होता है एज ए क्रिएटिविटी, आप थिंकिंग का किस रूप में ही प्रयोग करेंगे? क्रिएटिविटी के रूप में प्रयोग करेंगे। ओके, एक रचनात्मक रूप में सोचने का प्रयोग करेंगे। Connects his own thoughts perceptions, यानी जो अपने स्वयं के विचारों को धारण को जोड़ता है। ओके, तो हिज है यहाँ पर, यहाँ थोड़ा मिसप्रिंट है, एच आई एस होगा। ओके, तो आप क्या सीख रहे थे? Stages of thinking. हम लोग आगे तीसरे नंबर पॉइंट को जान लें। उन्होंने तीसरे नंबर पॉइंट में क्या कहा स्टेजेस ऑफ थिंकिंग में? ओके, इसमें उन्होंने बताया है conceptual, understand the concept first then answer the question, this is requires language. देखिए तीसरा जो पॉइंट बता रहा है वो, वो बता रहा है संकल्पनात्मक। Okay, understands the concept first then answer the question, this requires language. देखिए संकला संकल्पनात्मक जो पहले अवधारणा को समझता है फिर प्रश्नों को उत्तर देता है, इसके लिए भाषा की आवश्यकता होती है। ओके, इसके लिए किसकी आवश्यकता होती है? भाषा की। ओके ओके, आपने यूनिट कंप्लीट कर ली। यदि आपको वीडियो पसंद आया तो वीडियो को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब करना ना भूलें। वीडियो देखने के लिए धन्यवाद।